हेलो गाइस, कैसे हैं आप लोग? तो चलिए आज बनाते हैं मूंगफली और गुड़ की चिक्की। तो चलिए बनाना शुरू करते हैं। तो देखिए हमने एक कटोरी मूंगफली लिया है, जिसे हम रोस्ट कर लेंगे। तो गैस का फ्लेम हमने मीडियम कर दिया है और चलाते हुए इसे रोस्ट करेंगे। तो हमारा ये मूंगफली रोस्ट हो चुका है। चलिए इसे निकाल लेते हैं किसी बर्तन में। अब मूंगफली को हम ठंडा कर लेंगे। ठंडा करने के बाद इसका छिलका हम निकाल कर अलग कर देते हैं। ये देखिए, ये हल्का सा ठंडा हो चुका है। तो चलिए इसका छिलका निकाल लेते हैं। आप इसी तरह इसका छिलका अलग कर सकते हैं, बहुत आसानी से इसका छिलका निकल जाएगा। चलिए इसे साफ़ कर लेते हैं। ये देखिए, हमने मूंगफली को साफ़ कर लिया है। अब लेंगे एक कटोरी, उसी कटोरी से इसे हम हल्का सा प्रेस कर देंगे ताकि जो मूंगफली हमारी जुड़ी हुई है वो खुल जाए। ये देखिए, रेडी हो चुका है। अब इसे हम रखेंगे साइड में और अब जलाएँगे गैस। अब कढ़ाई रखेंगे। अब इसमें हम डालेंगे एक कटोरी गुड़। हमने जितना मूंगफली लिया है हमको उतना ही गुड़ लेना है। तो ये देखिए, हमने एक कटोरी मूंगफली लिया था, उसी कटोरी से एक कटोरी गुड़ ले लिए हैं हम। अब इसे हम चलाते हुए मेल्ट करेंगे गुड़ को। गैस का फ्लेम मीडियम ही रखेंगे, नहीं तो गुड़ हमारा जल जाएगा। ये देखिए, ये मेल्ट होना शुरू हो गया है। तो आप इसे चलाते हुए इसी तरह गुड़ को पिघला लीजिए। ये देखिए, इसे हम कंटिन्यू चलाएँगे, नहीं तो ये कढ़ाई में चिपक जाएगा। और चलिए इसे चेक कर लेते हैं। तो ये देखिए, हमने कटोरी में लिया है थोड़ा सा पानी और पानी में थोड़ा सा गुड़ डालेंगे और ठंडा कर लेंगे। फिर इसे हम चेक करेंगे। ये चेक करने का बहुत आसान तरीका है, तो आप लोग इसी तरीके से इसे बहुत अच्छे से चेक कर सकते हैं। तो चलिए देख लेते हैं। ये देखिए, अभी ये हमारा गुड़ अच्छे से तैयार नहीं हुआ है। ये देखिए, ये टूट नहीं रहा है। इसे हम और पकाएंगे। अब इसे हम दोबारा चेक करेंगे। देखिए, ठंडा कर लेंगे। गैस का फ्लेम हमने एकदम मीडियम ही रखा है।
चलिए दोबारा देख लेते हैं। ये देखिए, अब ये हमारा गुड़ एकदम रेडी हो चुका है। ये आराम से टूट रहा है। तो अब इसमें हम डालेंगे जो अपनी मूंगफली हमने तैयार करके रखा है उसको और गैस का फ्लेम तुरंत बंद कर देंगे। ये देखिए, मूंगफली डालने के बाद इसे बहुत जल्दी जल्दी आपको चलाना होगा, नहीं तो ये इकट्ठा जम जाएगा। अब इसे हम किसी प्लेट पे निकाल लेंगे। आप इसे पॉलीथीन पे भी निकाल सकते हैं। ये देखिए, गुड़ डालने के बाद इसको बहुत जल्दी जल्दी हमें हाथ चलाना होता है। अब इसे हम फैला देंगे करछी की मदद से। ये देखिए, हमने इसे फैला दिया है। ये भी बहुत ज़्यादा गर्म है तो आप बहुत हिसाब से इसको करिएगा, नहीं तो हाथ जल सकता है। और अब इसे हम इस पे चाकू से निशान लगा देंगे गरम गरम में ही, ताकि हमारी चिक्की निकलने में बहुत आसानी से निकल जाए, नहीं तो दिक्कत होगी, क्योंकि जब ये ठंडा हो जाएगा तो फिर हम इसे काट नहीं पाएँगे। अगर आप निशान लगाए रहेंगे तो ये बहुत अच्छे से खुल जाएगा। तो चलिए इसमें हम निशान लगा देते हैं। ये देखिए, आप इसे हल्के हाथों से, बहुत ज़्यादा हमें इसे काटना नहीं है, बस हल्का सा निशान लगाना है। अगर इसमें निशान लगा रहेगा तो बहुत अच्छे से निकल जाएगा। तो गाइस, एक बार इसे ज़रूर ट्राई करिए आप लोग, बहुत आसानी से आप इसे बना लेंगे। और ठंडी का मौसम आ रहा है तो आप इसे ठंडी में एक चिक्की रोज़ खाइए। गुड़, क्योंकि गुड़ गर्म भी करता है तो ठंडी में फ़ायदा करेगा। तो बाज़ार से ख़रीदने से अच्छा है कि आप इसे घर पे ही तैयार कर लें। तो एक बार इसे ज़रूर ट्राई करिए। ये देखिए, हमने इसमें निशान लगा दिया है। अब इसे हम रख देंगे ठंडा होने के लिए। ठंडा हो जाता है, फिर आप लोग को दिखाती हूँ। ये देखिए, ये ठंडा हो चुका है। तो चलिए इसे हम तोड़ लेते हैं। देख लीजिए आप लोग, दोनों तरफ से बहुत अच्छा लग रहा है दिखने में भी और खाने में तो बहुत टेस्टी था, क्योंकि ये चिपक नहीं रहा था, बहुत अच्छे से टूट रहा था। ये देखिए, इतनी अच्छी हमारी चिक्की बनकर तैयार हुई है।
तो गाइस, इसे आप लोग ज़रूर ट्राई करिए। अगर आपको ये रेसिपी अच्छी लगती है तो प्लीज़ mere channel ko subscribe kijiye, like kijiye और शेयर कीजिए। चलिए इसे हम प्लेट में निकाल लेते हैं। ये देखिए, अब आप लोग को तोड़ के दिखाती हूँ। ये देखिए, कितने अच्छे से टूट रही है, बहुत क्रिस्पी बना था। तो आप लोग इसे एक बार ज़रूर बनाइए और खाइए, एंजॉय कीजिए और हमें बताइए कि आप लोग को ये रेसिपी कैसी लगी। अगर अच्छी लगी है तो प्लीज़ गाइस mere channel ko like share subscribe करिए। तो चलिए मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। बाय।